ये नाजिया है, क्या इसके इर्द गिर्द बशीरा मूव कर रहा है? हाँ, तो such a motion is known as the periodic motion. वो मोशन जो अपने आप को मतलब पार्टिकल ये कर, इस मोशन को बोलते हैं ऑसिलेशन, ऑसिलेटरी मोशन। क्या कर रहा है पार्टिकल? और नाजिया ने बशीरे को बोला कि मुझे झूला झुला दे, तो इसने झुलाया। तो नाजिया ने देखा कि झूला आस्ता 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 दोबारा क्या आ रहा है, अपनी मेन पोजीशन पे आ रहा है। तो नाजिया रोने लगी, ओ बशीरे, ओ बशीरे, दोबारा झूला दे। तो फिर क्या करा उसने, बशीरे को, बशीरे ने पीछे से एक्सटर्नल फोर्स, मतलब ये जो बशीरा है ये नजर आ रहा है, देखो पार्टिकल क्या कर रहा है, ये मीन पोजीशन है ना, क्या कर रहा है, मीन से एक्सट्रीम जा रहा है, फिर मीन जा रहा है, फिर एक्सट्रीम जा रहा है, फिर मीन आ रहा है, ठीक है। ये इसकी कितनी ऑसिलेशन कंप्लीट हुई, एक ऑसिलेशन कंप्लीट होगी। कुछ वजन लगा के लटका देता हूं, देखो ऐसे लटका दिया। तो अगर आप ध्यान से देखो और ध्यान से देखो तो क्या ये एक जगह ऑसिलेट नहीं कर रही है, दर देखो हिलती हुई नजर नहीं आ रही है, दर ये ऑसिलेट नहीं कर रही है, ऐसे देखना। एग्जाम्पल है Simple Harmonic Motion की। ये अभी कौन सी पोजीशन है, मीन पोजीशन, इसको मैं इधर ले गया एक्सट्रीम पोजीशन पे, फिर ये मीन पोजीशन, फिर इस साइड एक्सट्रीम, और ये क्या कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, टू एंड फोर्थ कर रहा है, ठीक है। समझ आया कि नहीं आया? हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नमस्ते, सत श्री अकाल, के हाल है? रुखसाना, फरजाना, बशीर, नजीर, मुदस्सिर, मुबशिर, रोहन, करण, रवि, सरदीप सिंह, हरभजन सिंह और मेरे प्यारे बच्चे गुड्डू, सब बढ़िया, सब बढ़िया। क्या कर रहे हैं? फिजिक्स पढ़ रहे हैं सर, फिजिक्स की टेंशन है, क्या कर सकते हैं और अच्छा आ, आ, कितना तैयार हुआ है सर? जितनी वीडियो आपने डाली है सारी पढ़ ली है, बस दो ही वीडियो रहती है, दैट इज वन शॉट थर्टीन। ओहो, दिल ही दिल हो गए, दिल ही दिल हो गए। वन शॉट कौन सा रहता है? वन शॉट थर्टीन वाला रहता है जो मैं अभी पढ़ाने वाला हूं, दैट इज ऑसिलेशन। उससे पहले कुछ सुनोगे? हाँ सुना दो सर, इसी के लिए तो हम देखने आते हैं और हमने पढ़ना थोड़ी है। सुनाने में क्या है, शीशी भरी गुलाब की पत्थर पे फोड़ दी, शीशी भरी गुलाब की पत्थर पे फोड़ दी, तो जैसी मिल जाए तो घर वालों को छोड़ दी। ए, क्या बात है सर, क्या बात है, सब बढ़िया, सब बढ़िया सर। करें चैप्टर स्टार्ट। चैप्टर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज बोलना चाहूंगा सीरियस होके, ये चैप्टर बहुत आसान है, बहुत आसान है। सिर्फ दिमाग में ये बन जाता है इस चैप्टर के रिलेटेड के यार हमें ये चैप्टर नहीं आएगा। मतलब बशीर साहब ये सोचने लग जाता है, उसको टीचर अच्छा नहीं मिलता इस चैप्टर को डिस्कस करने के लिए, तो वो ये सोचने लग जाता है कि ये, ये चैप्टर पहाड़ है, पहाड़ मतलब मुश्किल है, वो ये चैप्टर मुझे नहीं आएगा, बट सबसे आसान चैप्टर है ये। बात समझ आई कि नहीं आई? अच्छा देखो ध्यान से, इसमें जो पहला टॉपिक आता है वो है पीरियोडिक मोशन। कौन सा motion? Periodic motion. Periodic motion कौन सा हो गया? The motion, The motion which, which repeat itself, itself, वो मोशन जो अपने मोशन को, अ, रिपीट करता हो। जैसे फॉर एग्जांपल ये सन है, क्या सन के इर्द गिर्द अर्थ मूव करता है? हाँ मूव करता है। तो ये कौन सा मोशन हुआ? पीरियोडिक मोशन। पीरियोडिक मोशन वो हो गया जो अपने मोशन को रिपीट करे। ये बशीरा है, क्या बशीरे के इर्द गिर्द नाजिया मूव कर रही है? आहा, तो such a motion is known as the periodic motion. और एग्जांपल दो तो इसका उल्टा भी लिख सकते हो, ये नाजिया है, क्या इसके इर्द गिर्द बशीरा मूव कर रहा है? हाँ, तो such a motion is known as the periodic motion. वो मोशन जो अपने आप को रिपीट करे उसको बोलेंगे पीरियोडिक मोशन। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैं यहां से इधर चलता चलता इधर गया, फिर यहां से चलता चलता इधर गया, ऐसे ऐसे ये मैं अपने मोशन को रिपीट कर रहा हूं, मतलब जहां पहले था वहीं वापस आ रहा हूं। मतलब मैं अगर यहां पे था तो मैं यहां पे गया और फिर वापस आ गया, फिर यहां से यहां पे गया और फिर वापस आ गया। Such a motion is known as periodic motion. बात समझ आई कि नहीं आई? अच्छा, और कोई मोशन हो सकता है, जैसे फैन का मोशन हो गया, दर दर बशीर साहब फैन घूम रहा है, तो ये वाला फैन वाला मोशन कौन सा हो गया? दैट इज पीरियोडिक मोशन हो गया। इतनी बात क्लियर हुई? इतनी बात? हाँ सर, इतनी बात क्लियर हो चुकी है। अच्छा, और भी एग्जांपल्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये मेरे पास पेंडुलम है, बड़ा अमीर हूं मैं, हीरा बांध के लाया मैंने, देखना ये यही एक्चुअली यही चैप्टर पढ़ना है, ये यही है चैप्टर में, ठीक है। ये अगर समझ आया, ये देखो ये पेंडुलम है, ये पेंडुलम है, अगर मैं इसको ऐसे ऐसे करूं, क्या बोलना मतलब ऐसे थोड़ा सा ऑसिलेट करवाऊं, तो क्या ये अपने मोशन को रिपीट करता है? हाँ जी, रिपीट कर रहा है। तो such a motion is known as the periodic motion. अब देखो ना इसको, ये इधर जा रहा है, इधर जा रहा है और वापस अपनी जगह आ रहा है, तो ये अपने मतलब, अ, ये अपने मोशन को रिपीट कर रहा है, इसी को बोलते हैं पीरियोडिक मोशन। ऐसे ही फैन भी होता है, ठीक है ना, इ-, इसको भी क्या बोला जाता है? पीरियोडिक मोशन, ठीक है। अच्छा, फिर एक और टॉपिक आता है जिसमें है ऑसिलेशन। ऑसिलेशन क्या है? द, समझना इधर देखना, the two, the to and fourth, the to and fourth motion Is called oscillation motion. To and fourth motion कौन सा हो गया? टू एंड फोर्थ मोशन ये हो गया। कैसे? जैसे ये पार्टिकल है, ये पार्टिकल यहां गया, इधर आया, यहां गया और वापस इस जगह आया, मतलब पार्टिकल ये कर रहा है, इस मोशन को बोलते हैं ऑसिलेशन, ऑसिलेटरी मोशन। क्या कर रहा है पार्टिकल? क्या कर रहा है? अच्छा सुनो मेरी बात, जिस पा-, जिस पोजीशन से वो चलता है ना उसको बोलते हैं मीन पोजीशन। क्या बोलते हैं? Mean position. जहां तक वो जाता है एक्सट्रीम पोजीशन, जहां तक वो जाता है एक्सट्रीम पोजीशन। ठीक है, ये कौन सी पोजीशन हुई? बड़ा प्यार से लिखूंगा मैं, दैट इज मीन पोजीशन। ठीक है, ये कौन सी पोजीशन हुई? एक्सट्रीम पोजीशन। ठीक है, ये भी कौन सी पोजीशन हुई? एक्सट्रीम पोजीशन। ठीक है, टू एंड फोर्थ मोशन मतलब आगे और पीछे वाला मोशन, इसको क्या बोलते हैं? ऑसिलेटरी मोशन, या अप एंड डाउन मोशन, ऐसे up and down, up and down, such a motion is known as the oscillatory motion, oscillation, oscillation, oscillation. अच्छा, अब, अब ध्यान से समझना, इसके बाद है Simple Harmonic Motion। कोई ये पूछे क्या oscillation, oscillation motion periodic motion है, तो आप बोलोगे yes it is a periodic motion, PM, periodic motion. ठीक है, फिर ऑसिलेटरी मोशन की एक टाइप है, जैसे पीरियोडिक मोशन की एक टाइप है ऑसिलेशन मोशन, और ऑसिलेशन मोशन की एक टाइप है that is Simple Harmonic Motion। कैसे है देखो, it is the, it is the type of, it is the type of oscillatory motion. ये टाइप है किसकी? ऑसिलेटरी मोशन की। मतलब यहां पे भी टू एंड फोर्थ ही होता है। ठीक है, in which, in which, in which force is, force is, a force is acting, force is acting opposite to the, Opposite to the displacement. ये आपको बड़े अच्छे से समझ आएगा, पूरा लेक्चर आप देखना, ठीक है। इसको as the, at the end मैं आपको अच्छे से समझाऊँगा इस पॉइंट को कि जो ये फोर्स होता है ये Displacement के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। यही, यही चीज, अ, इसको Simple Harmonic Motion कहती है। अच्छा, होता क्या है, बिल्कुल आराम से समझना कि पार्टिकल पहले यहाँ पे होता है, ठीक है, कौन सी पोजीशन है, मीन पोजीशन है ना, फिर पार्टिकल ये ऑसिलेशन करता है, आगे पीछे फिर पीछे और फिर अपनी जगह पे आ जाता है, ठीक है। ये मीन पोजीशन, ये एक्सट्रीम पोजीशन, और ये भी कौन सी पोजीशन आ गई, that is extreme position. और अब देखो, सुनो सुनो ध्यान से, इधर इधर देखना, इस पार्टिकल पे देखना ध्यान से आराम से, जो मैंने अभी ये पॉइंट रखा है ना, ये पॉइंट वाला कि ये वाला point, force and displacement are in opposite direction, मतलब इस पार्टिकल की Displacement इधर है, इस पार्टिकल की Displacement इधर है, बट इसको ऐसी फोर्स लग रही है जो इसको पीछे खींच के वापस ला रही है, मतलब इसकी फोर्स किस तरफ है, इस तरफ है। ये मैं कुछ, कुछ टाइम के बाद आपको Mathematically प्रूफ भी करूँगा। ओके, अच्छा, ये मेरे पास Simple Harmonic Motion, मतलब मैंने आपको अच्छे से समझाया। अब मेरी बात ध्यान से समझो, मेरी बात ध्यान से समझना, पार्टिकल कर रहा क्या, मीन से एक्सट्रीम जा रहा है, एक्सट्रीम से मीन जा रहा है, फिर एक्सट्रीम जा रहा है और फिर मीन आ रहा है। ये क्या होता है, इसको बोलते हैं वन OSCILLATION। इसको क्या बोलते हैं, वन OSCILLATION। होप आपको ये चीज क्लियर हुई होगी। अब देखो, इसको अच्छे से समझने के लिए, इसको अच्छे से समझने के लिए ना हम इसका क्या ड्रा करते हैं, फेजर। क्या ड्रा करते हैं, फेजर। बिल्कुल आराम से अच्छे से समझ, क्योंकि फेजर बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। फेजर क्या होता है, फेजर देखो, जैसे फॉर एग्जांपल फेजर हम, अ, SHM को सर्कल में ड्रा करते हैं, ठीक है, वो होता है फेजर। देखो ध्यान से, सर्कुलर मोशन में ड्रा करते हैं। देखो ये आपके सामने है ना, ये आपको अच्छे से नजर आ रहा होगा, है ना, ये नजर आ रहा है। देखो पार्टिकल क्या कर रहा है, ये मीन पोजीशन है ना, क्या कर रहा है, मीन से एक्सट्रीम जा रहा है, फिर मीन जा रहा है, फिर एक्सट्रीम जा रहा है, फिर मीन आ रहा है, ठीक है। ये इसकी कितनी ऑसिलेशन कंप्लीट हुई, एक ऑसिलेशन कंप्लीट होगी। ओके सर, इतनी बात मुझे समझ आ गई, ठीक है। अब देखो ध्यान से, अब ऐसे आपको सामने से ये सर्कल ही नजर आ रहा है ना, देखो पार्टिकल क्या कर रहा है, mean extreme mean extreme mean, है ना। आप इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, क्या ये यहां से mean extreme mean extreme mean, बात समझिए। इसको आप ऐसे समझोगे, पार्टिकल क्या कर रहा है, मी, मीन से एक्सट्रीम जा रहा है, एक्सट्रीम से मीन, मीन से एक्सट्रीम और फिर मीन आ रहा है। तो अगर आप ध्यान से दिमाग खुला रखो तो पार्टिकल क्या कर रहा है, ये मीन पोजीशन है ना, ये मीन, तो मीन से कहां जा रहा है, एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से मीन, मीन से एक्सट्रीम, फिर क्या कर रहा है, मीन कर रहा है। तो ये अपना पूरा ऑसिलेशन एक क्या कर रहा है, कंप्लीट कर रहा है। तो मैं इसको अच्छे से अच्छे से समझाऊं। देखो पार्टिकल क्या कर रहा है, ये इसका फेजर आ जाएगा। फेजर कैसे है, आराम से समझना।
ये इसका फेजर आ जाएगा। फेजर कैसे है? फेजर इसलिए बनाते हैं ताकि SHM को अच्छे से समझा जा सके। क्या कि ये पार्टिकल मीन पोजीशन पे है, है ना, मीन पोजीशन, मीन से किस पे आया? मीन से आया ये एक्सट्रीम पोजीशन पे। एक्सट्रीम पे ये किससे आया? फिर ये मीन पोजीशन पे आया। फिर मीन पोजीशन से ये कहां गया? एक्सट्रीम पोजीशन, और ये दोबारा कहां पे आ गया? मीन पोजीशन पे। ये SHM का क्या आ गया? फेजर आ गया। ये इसका फेजर आ गया। बात समझे कि नहीं है? आप खुद देखो, क्या देखो कि पार्टिकल क्या कर रहा है, देखना ध्यान से, पार्टिकल क्या कर रहा है? पार्टिकल ये कर रहा है mean extreme mean extreme mean, है ना। बट अगर आप इसको ये वाला मीन है तो ये पीछे भी मीन होगा, तो मीन एक्सट्रीम मीन एक्सट्रीम और दोबारा मीन। अब सामने से, सामने से देखो, सामने से क्या लग रहा है? मीन एक्सट्रीम मीन एक्सट्रीम, है ना। बट आप इसको ऐसे भी ले सकते हो, मीन एक्सट्रीम मीन एक्सट्रीम और मीन। ये इसका क्या आ गया? फेजर। फेजर थोड़ा अच्छा कर देता है SHM को, थोड़ा समझ आ जाता है कि पार्टिकल क्या कर रहा है, मीन से एक्सट्रीम जा रहा है, एक्सट्रीम से मीन जा रहा है, फिर, फिर एक्सट्रीम पोजीशन पे जा रहा है और फिर मीन पे जा रहा है, ठीक है। तो ऐसे इसका ऐसे लग रहा है कि ये पीरियोडिक मोशन ही है, पीरियोडिक मोशन ही है, ठीक है। बात समझ है कि नहीं है? अब, अब मैं इसका एक्सटी ग्राफ ड्रा कर रहा हूं। अब मैं इसका क्या ड्रा कर रहा हूं? एक्सटी ग्राफ ड्रा कर रहा हूं। एक्सटी ग्राफ कैसे ड्रा करूंगा देखना ध्यान से, ये बिल्कुल आराम से अच्छे से समझना। देखो एक्सटी ग्राफ, ये एक्स और टी ग्राफ, देखो ये मेरे पास मीन पोजीशन है ना, मीन पोजीशन, मीन पोजीशन से कहां गया? सबसे पहले कहां गया? एक्सट्रीम पोजीशन पे, है ना। मीन से कहां गया? आगे की तरफ एक्सट्रीम पोजीशन पे। फिर एक्सट्रीम से दोबारा मीन पोजीशन पे आया, दोबारा मीन पे पूछे पोजीशन पे आया, फिर नेगेटिव एक्सट्रीम पे गया, फिर ये इधर से नेगेटिव एक्सट्रीम पे गया, ठीक है, और फिर दोबारा मीन पोजीशन पे आया। तो आप ध्यान से देखो तो इसका एक्सटी ग्राफ कैसा बना? जैसा वेव बना। बात समझ आई कि नहीं है? तो Simple Harmonic Motion है क्या? That is a wave motion. अब मेरी बात ध्यान से समझना, देखो इसका ग्राफ, इसका ग्राफ ऐसे बनता है, ऐसे बनता है, एक्सटी ग्राफ ऐसे बनता है। बशीर साहब बात समझे कि नहीं है? मेरे शोल्डर को भी दर्द है थोड़ा सा। इसका एक्सटी ग्राफ ऐसा होता है, बट Simple Harmonic Motion का फील क्या है? ये वाला फील है। उसका एक्सटी ग्राफ कैसे बनता है? ऐसे बनता है, ठीक है। ये आपको होप Simple Harmonic Motion के बारे में समझ आया होगा, ठीक है। अब पांच नंबर का सवाल आता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट बशीरे, कितने नंबर का? फाइव मार्क्स का इंपॉर्टेंट सवाल आता है, जिसमें आपने Simple Harmonic Motion का Displacement, Velocity, Acceleration और फोर्स निकालनी होती है। कितनी चीजें निकालनी होती है? चार चीजें, Displacement, Velocity, Acceleration and force निकालनी होती है। देखो ध्यान से, हम बोल रहे हैं इसको करने का तरीका क्या है, बिल्कुल आसान है, ध्यान इधर रखना। देखना Let us consider the particle doing SHM। अगर SHM मतलब Simple Harmonic Motion, या आप ऑसिलेशन भी लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? ऑसिलेशन भी लिख सकते हो। अच्छा टीचर हुआ तो SHM पे बोलेगा कि Displacement, Velocity, Acceleration, Force निकालो। अच्छा बेकार टीचर हुआ तो ऑसिलेशन ही पूछ लेगा, ठीक है, कोई इशू नहीं है, ठीक है। फिर हम पार्टिकल बना देते हैं क्या SHM करते हुए। ये मेरे पास पार्टिकल है, ये मीन पोजीशन पे है, मीन से गया एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से मीन और फिर दोबारा मीन पोजीशन पे गया, मीन से गया एक्सट्रीम पोजीशन पे, फिर दोबारा मीन और फिर पीछे की तरफ एक्सट्रीम और फिर दोबारा मीन पे आया। अगर, अगर, अगर इसका फेजर समझना, इसका फेजर ऐसे बनेगा ना, इसका फेजर यही बनेगा ना, ये वाली मीन पोजीशन है, ये वाली कौन सी है एक्सट्रीम पोजीशन, ये वाली कौन सी है मीन पोजीशन, और ये वाली फिर कौन सी है एक्सट्रीम पोजीशन, ठीक है। और पार्टिकल कर रहा क्या है, पार्टिकल क्या कर रहा है, पार्टिकल यहां से मीन से गया एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से गया मीन, और मीन से दोबारा गया एक्सट्रीम, और एक्सट्रीम से दोबारा गया मीन। ये इसने एक ऑसिलेशन क्या कर दी है, कंप्लीट कर दी है, ठीक। अच्छा, मुझे इसका Displacement निकालना है। Displacement का मतलब क्या हो गया, आराम से समझना पहले जो मैं बोल रहा हूं। Displacement का मतलब हो गया कि ये यहां से थोड़ा सा ऐसे आगे की तरफ चला, कितना चला, एक्स चला, मतलब ये पार्टिकल यहां से थोड़ा आगे की तरफ चला, मतलब यहां पे चला, ठीक है। ये अभी पार्टिकल यहां पे है तो कितना आगे है, एक्स आगे है। मान के चलो ये सेंटर है और यहां से लेकर इसका जो रेडियस है वो कितना है, आ, वो कितना है, ए, ठीक है। और ये यहां से लेकर यहां तक और ऐसे, ये याद रख लेना, ये थोड़ा सा याद रखना कि ये ए पॉइंट है, ये ए रेडियस है यहां से लेकर यहां तक, ये वाला ए भी क्या है, रेडियस है, और ये जो जितना चला है वो कितना चला है, एक्स चला है, ठीक है। ये हमारे पास कितना, ये कितना आ गया, थीटा आ गया। बात समझ आई कि नहीं आई? और यहां से लेकर यहां तक की दूरी को मान के चलो वाई है, ठीक है। बट यहां से लेकर यहां ऊपर तक की दूरी के, को क्या बोलेंगे, ए बोलेंगे। होप आपको इतनी बात समझ आ गई है कि इसका रेडियस ए है, ये इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट की दूरी, ये, ये, ये क्या है एक्स, और ये भी क्या है एक्स। देखो एक्स ही नीचे चला है ना, ये थोड़ा एक्स चला है ऐसे Displacement, तो ये यहां से लेकर यहां तक कितना चला, एक्स ही चला, और ये क्या है हमारे पास, रेडियस है। होप आपको ये बात वाली चीज क्लियर होगी। मुझे वाई की यूज इतना यूज नहीं पड़ने वाला जितना एक्स का यूज पड़ने वाला है, ठीक है। पहले हम क्या निकालते हैं, Displacement.
देखो आपको पता है Displacement कितना हुआ है, x हुआ है। Displacement मतलब shortest distance between initial and final point, ठीक है। अगर मैं अच्छे से देखूं, मैं अच्छे से देखूं, अच्छे से समझने की कोशिश करूं तो मेरे पास है that is sine theta. Sine theta क्या होता है? साइन थीटा होता है opposite, opposite upon hypotenuse. Sine theta, sine theta, sine theta opposite क्या है? That is x, और हाइपोटेन्यूज क्या है? ए। हाइपोटेन्यूज क्या है? हाइपोटेन्यूज ए है ना। अगर आप ध्यान से देखो इस ट्रायंगल में, इस ट्रायंगल में एक्स, इस ट्रायंगल में आराम से याद रखना, इस ट्रायंगल में पी क्यू आर वाले ट्रायंगल में हाइपोटेन्यूज क्या? पी क्यू है ना, that is a hypotenuse है, और अपोजिट क्या है? इसके अपोजिट क्या है? That is x, ठीक है। मुझे एक्स निकालना है, ए को उठा के इधर रखा, a sine theta is equal to, is equal to x, ठीक। और मैं अगर एक्स को लिखूं, x is equal to a sine theta, ये मेरी Displacement निकल गई है, इतनी ही Displacement होती है, ठीक है। बट कुछ चीजें हम आगे एक्सटेंड करते हैं। एक होती है angular velocity, omega is equal to theta upon T, मतलब कितना थीटा घूमा पर यूनिट टाइम, उसको बोलते हैं एंगुलर वेलोसिटी। और थीटा को आप कैसे लिख सकते हो? ओमेगा इंटू टी, ठीक है। ये सर्कुलर मोशन में मैंने आपको समझा रखा है, ठीक है। X is equal to a sine omega t, क्योंकि थीटा की जगह आपने क्या डाल दिया? ओमेगा डाल दिया। होप आपको इतनी बात क्लियर हो गई है। ओके सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। मतलब Displacement साइन का फंक्शन है। मान के चलो कि पार्टिकल ने मीन पोजीशन से स्टार्ट नहीं किया, ए थोड़ा सा, मतलब थोड़ा सा आगे से स्टार्ट किया, मतलब पार्टिकल ने थोड़ा सा आगे से स्टार्ट किया ना, कितना आगे से स्टार्ट किया? फाई आगे से स्टार्ट किया। कितना आगे से? फाई। तो जो x होगा ना उस केस में कैसे लिखेंगे? A sine omega t plus phi. ये थोड़ा सा Displacement का क्या आ जाता है? स्पेशल केस आ जाता है। Displacement का क्या आ जाता है? स्पेशल केस आ जाता है। ये आप याद रखोगे, ठीक है। कोई भी डाउट होगा तो प्लीज प्लीज कमेंट सेक्शन में पूछना, ठीक है। ये हमारा Displacement वाला क्वेश्चन हो गया, वेरी गुड। फिर हमने कौन सा क्वेश्चन करना है? That is velocity. फिर कौन सा है? Velocity. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जो Velocity होती है ना वो d x upon d t होती है। Velocity क्या होती है? D x upon d t. तो आपने x को डिफरेंशिएट करना है, मतलब इस वाले को डिफरेंशिएट करना है। V is equal to d upon d t. X की जगह आप क्या लिखोगे? A sine omega t. यही तो x की वैल्यू है, यही तो x की वैल्यू है, इसकी डिफरेंशिएशन करनी है। V is equal to a constant है बाहर आ जाएगा, a constant है बाहर आ जाएगा। साइन ओमेगा टी की डिफरेंशिएशन क्या होती है? That is, देखना ध्यान से, ये a ये ए कांस्टेंट है बाहर आ गया, sine omega t upon d t की डिफरेंशिएशन क्या होती है, velocity is equal to A, आप क्या करोगे, ये कांस्टेंट बाहर है, ओमेगा बाहर आएगा, ओमेगा बाहर आएगा और डी साइन ओमेगा टी की होती है कॉस ओमेगा टी, ठीक है। अच्छा ये मेरे पास क्या निकला, वेलोसिटी निकली। बट अगर स्पेशल केस की बात की जाए कि अगर पार्टिकल थोड़ा आगे से स्टार्ट होता है, थोड़ा फाई आगे से स्टार्ट होता है, तो हमारा जो वेलोसिटी होगा वो क्या होगा, v is equal to A omega cos, uh, omega t plus phi. Hope आपको इतनी बात क्या हुई होगी, क्लियर होगी, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद हमने जैसे फॉर एग्जांपल ये हम, ये हमारा स्पेशल केस है, ये हमारा क्या है, स्पेशल केस है, ठीक है। अच्छा मेरी बात ध्यान से समझना, इसके बाद हमने क्या निकालना है, आ, वेलोसिटी भी निकाल ली, एक्सेलरेशन। देखो एक्सेलरेशन कैसे निकालेंगे, देखना आराम से सुनना पहले, देखना एक्सेलरेशन, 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 देखो एक्सेलरेशन क्या है, आराम से समझना। एक्सेलरेशन क्या है, acceleration is equal to dv upon dt होता है। तो यहाँ पे वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। अगर आप ध्यान से देखो, acceleration is equal to d upon dt, velocity की जगह आप क्या लिखोगे, a omega cos omega t, है ना, यही है ना। एक्सेलरेशन की जगह तो आप, वेलोसिटी की जगह तो आप यही लिखोगे, ठीक है, तभी इसको डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, that is x, हमारे पास एक्सेलरेशन आएगा। Acceleration is equal to constant क्या है, ए ओमेगा कांस्टेंट है, बाहर आ गया, d cos omega t upon d t. अब डी कॉस ओमेगा टी की डिफरेंशिएशन करनी है तो वो कितना होता है, दैट इज ए ओमेगा वैसे ही है, तो ओमेगा बाहर आता है, ओमेगा बाहर आ गया। कॉस ओमेगा टी की डिफरेंशिएशन क्या होती है, that is minus sine omega t. अगर मैं अच्छे से लिखूं तो एक्सेलरेशन कितना आया, दैट इज ए, ए ध्यान से अच्छे से आना, ए ओमेगा स्क्वायर, ये माइनस साइन ओमेगा टी। अगर स्पेशल केस लें, स्पेशल केस का मतलब क्या हो गया कि हम थोड़ा सा आगे से चलें, तो एक्सेलरेशन क्या हो जाएगा, acceleration is equal to minus A omega square sine omega t, और इसमें आप क्या लगा दोगे, फाई लगा दोगे। होप आपको इतनी चीज क्या होगी है, क्लियर हो चुकी है। क्या निकाला, Displacement, Velocity, Acceleration. चले आगे, चलो आगे चल, चलते हैं सर, ठीक है। अच्छा मेरी बात ध्यान से समझना, आपने अभी Displacement क्या निकाला, Displacement is equal to A sine Omega t plus phi, यही निकाला ना, है ना, यही निकाला, ठीक। अच्छा, वेलोसिटी क्या निकाली है? Velocity is equal to A omega cos omega t plus phi, ये स्पेशल केसेस में लिख रहा हूं, ठीक है। एक्सेलरेशन क्या निकाली है? Acceleration is equal to minus A, minus A omega square, omega square sine omega t plus phi. Acceleration negative आ रही है, एक्सेलरेशन क्या आ रही है? नेगेटिव आ रही है। आराम से समझना पहले कंसेप्ट को। क्या displacement x is equal to A sine omega t plus phi है, velocity A omega cos omega t plus phi है, और acceleration minus A omega square sine omega t plus phi है। ओके, ये तीन इक्वेशंस आपने निकाली हैं, ठीक है। ये मैंने थोड़ा सा इसलिए लिखा और मैं एक्सेलरेशन वाली डेरिवेशन को ही आगे कर रहा हूं। देखो एक्सेलरेशन वाली डेरिवेशन क्या थी? Acceleration is equal to minus A, uh, omega square sine omega t plus phi, ठीक है। A is equal to minus omega square, omega square आगे कर, ए पीछे कर दिया, A sine omega t plus phi, ये पूरा किसके बराबर है? एक्स के बराबर है ना। तो acceleration is equal to minus omega square x के जो एक्सेलरेशन है, क्या कि जो एक्सेलरेशन है, जो एक्सेलरेशन है वो Displacement के अपोजिट है। बात समझ है कि नहीं? वो Displacement के क्या है? अपोजिट है। ये बात समझ है कि नहीं? तो इस पे ऐसा सवाल भी आ सकता है, driver, driver relationship between acceleration and acceleration and Displacement, ये भी आप अपने दिमाग में रखोगे। ओके सर, डन। अब फोर्स निकालें, फोर्स निकालें, force in SHM, force in simple harmonic motion. Force कैसे निकालेंगे? देखो आराम से समझना, इधर देखना। हमें पता है force is equal to mass into acceleration होता है, force is equal to mass into acceleration होगा। ये बहुत जगह आगे स-, अ, काम आएगा नाजिया जी, ठीक है, ध्यान इधर दे देना। Force is equal to mass into acceleration होता है। Force is equal to mass ये है, एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या है? माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स। तो force is equal to minus M omega square x. तो ये देखो मैंने पहले नहीं बोला था कि ये जो फोर्स है ये Displacement के क्या है, अपोजिट होता है। यही डेफिनेशन है Simple Harmonic Motion की। होप आपको ये चीज क्लियर हुई होगी। अच्छा जी, अब थोड़े बहुते मैं ग्राफ डिस्कस कर लेता हूं SHM के। SHM के कुछ ग्राफ्स हैं, एक ग्राफ तो मैं डिस्कस कर चुका हूं, बट, अ, मैं रिलेटिवली सारे ग्राफ डिस्कस करना चाहता हूं। XT graph, VT graph and AT graph, SHM के ग्राफ्स हैं जो आपको मैंने डिस्कस करवाने हैं। देखो एक ग्राफ मतलब एक्स की, एक्स Displacement कितना निकला, A sine omega T plus phi, मतलब जो Displacement है वो साइन का फंक्शन है, है ना। साइन का फंक्शन है तो कैसे आएगा, ऐसे आएगा, ऐसे देखना। साइन का फंक्शन आपने मैथ में ड्रा किया होगा, कैसे ग्राफ होता है, sine zero is zero, sine ninety is one, फिर साइन जीरो होता है और फिर नेगेटिव वन होता है और फिर जीरो हो जाता है। ये एक्स टी ग्राफ ऐसा बनेगा। फिर ध्यान से देखो वी टी ग्राफ कैसे बनेगा, V is equal to A omega cos omega T plus phi, है ना, यही है ना Velocity का फॉर्मूला। तो इसका कैसे बनेगा, इसका ऐसे बनेगा, ये देखना, ये वी टी जो जीरो होता है उस वक्त मैक्सिमम होता है, ऐसे ही होता है ना मैक्सिमम। और, अ, ये कैसे होगा, that is इस तरह से ग्राफ बनेगा। सारे वेव में ही बनेंगे क्योंकि साइन वाला ग्राफ भी वेव वाला होता है, कॉस वाला भी क्या होता है, वेव वाला ही होता है। अच्छा एटी ग्राफ कैसे बनेगा, AT graph A, A is equal to minus A omega square sine omega T plus phi, है ना। यहां पे साइन का फंक्शन है बट नेगेटिव डायरेक्शन में साइन का फंक्शन है, तो ये कैसे होगा, ये एटी ग्राफ ऐसा बनेगा, ये यहां से शुरू होगा नेगेटिव डायरेक्शन में और फिर इस तरह से आ, बनेगा। होप आपको आ, ये चीज क्लियर हो गई है कि किस तरह से एक्सटी ग्राफ, वीटी ग्राफ और एटी ग्राफ SHM में पूछा जाता है। इसके बाद, इसके बाद हमारे पास आती है, आ, आ, उसके बाद हमारे पास कुछ डेफिनेशंस हैं जो हमने पढ़नी है, जैसे amplitude, wavelength, time period और Frequency क्या होता है। मेरी बात ध्यान से समझना। जैसे मैं आपको एक, एक डेफिनेशन करवा रहा हूं, पहली डेफिनेशन है Amplitude. अब आपको ये चीज समझ आ जाएगा Amplitude क्या होता है। Amplitude एक डिस्टेंस होता है, या मान के चलो Displacement होता है between mean position and extreme position, ठीक है। मतलब अगर पार्टिकल SHM कर रहा है तो ये इसकी मीन पोजीशन है और ये इसकी एक्सट्रीम पोजीशन और ये ऐसे, मतलब ये मीन पोजीशन और एक्सट्रीम पोजीशन के बीच में कितनी दूरी है वो उसका क्या होगा, Amplitude होगा, ठीक है। और अगर आप एक्सटी ग्राफ में देखो, एक्सटी ग्राफ में देखो ये एक्स है और ये टी है, ठीक है। तो ये वेव कितनी ऊंची जा रही है, देखो ना, ये मीन पोजीशन है और ये इसकी क्या आ जाएगी, एक्सट्रीम पोजीशन, तो ये कितना हो जाएगा, that is Amplitude हो जाएगा, ठीक। बात समझ आई कि नहीं आई? अच्छा, दूसरा, दूसरा है wavelength. Wavelength, wavelength क्या होता है? वेवलेंथ होती है the length of full wave, full wave की क्या लेंथ है, फुल वेव की क्या लेंथ है, मतलब ये वेव लेंथ है ना, मतलब ये एक पूरी वेव है, एक ऑसिलेशन को पूरी वेव लेंथ बोलते हैं, इसको लैम्डा से डिनोट करते हैं। और ये यहाँ से लेकर यहाँ तक एक पूरी वेव की जो लेंथ होती है उसको बोलते हैं वेव लेंथ। इसकी यूनिट भी मीटर होती है और इसकी यूनिट भी क्या होती है, मीटर होती है। होप आपको इतनी चीज क्लियर होगी। और ये तीसरा, इसके बाद आता है time period. Time, time period, time period क्या होता है? The time taken to complete, to complete one oscillation, मतलब एक ऑसिलेशन करने में कितना टाइम लगता है उसी को टाइम पीरियड कहते हैं। मतलब एक बार यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, उसको बोलते हैं टाइम पीरियड, ठीक है। इसकी यूनिट क्या होती है, सेकंड्स होती है। मतलब एक बार ये करने में कितना टाइम लगता है, इसको बोलते हैं टाइम पीरियड। अच्छा, इसके बाद आता है Frequency. देखो Frequency क्या है, Frequency को डिनोट करते हैं म्यू से, और Frequency क्या है, frequency is equal to one upon time, ठीक है। Reciprocal of time is known as frequency, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं number of oscillation per unit time, मतलब कितनी जल्दी जल्दी, अ, पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है। देखो अगर स्लो कर रहा है, ए, ऐसे स्लो कर रहा है तो इसकी Frequency कम है, अगर तेज तेज कर रहा है तो इसकी Frequency क्या है, ज्यादा है। Number of oscillation per unit time, अगर टाइम ज्यादा ले रहा है तो Frequency कम है, अगर टाइम कम ले रहा है तो Frequency ज्यादा है, ठीक है। अ, इसकी जो यूनिट होती है उसको, उसकी यूनिट हर्ट्ज होती है। क्या होती है, हर्ट्ज। होप आपको ये चीज क्लियर होगी होगी। अच्छा, वेवलेंथ और Frequency का एक क्या है, that is, a, relationship है, तो वो मैं करवा देता हूं। देखो जैसे, जैसे देखो स्पीड होती है, स्पीड क्या होती है, speed is equal to distance upon time होता है ना। अ, तो अगर आप ध्यान से देखो स्पीड को मैं लिख देता हूं, अ, the speed of a wave, that is a velocity of a wave is equal to ये डिस्टेंस कितना लैम्डा, और ये टा-, ये वन बाई टी है, वन बाई टी है ना, तो मैं velocity is equal to lambda into one by T कर सकता हूं ना, है ना। ये मेरे पास एक रिलेशनशिप है किसका, Velocity का, लैम्डा का और टाइम का। बट अगर आप ध्यान से देखो velocity is equal to lambda into one by T, one by T को मैं क्या लिख सकता हूँ, Frequency, तो velocity is equal to lambda into frequency. ये रिलेशनशिप आपने कभी भूलना नहीं है, बहुत बहुत बार ये वाला रिलेशनशिप आता है। क्या, velocity is equal to lambda into mu, velocity upon lambda is equal to mu, कि लैम्डा बढ़ेगा तो Frequency कम हो जाएगी, अ, लैम्डा कम होगा तो Frequency बढ़ जाएगी। होप आपको इतना कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा अब तक, ठीक है। ये मैंने पढ़ा दिया। अच्छा, इसके बाद है examples of simple harmonic motion. Simple harmonic motion के एग्जाम्पल्स हैं, जैसे हमारे पास ये स्प्रिंग है, है ना, ये याद रखना, ये जो स्प्रिंग है ये एग्जाम्पल है किसकी, Simple Harmonic Motion की। देखो ध्यान से, अगर मैं स्प्रिंग को ऐसे एंड से कुछ वजन लगा के लटका देता हूं, देखो ऐसे लटका दिया, तो अगर आप ध्यान से देखो और ध्यान से देखो तो क्या ये एक जगह ऑसिलेट नहीं कर रही है, धर देखो हिलती हुई नजर नहीं आ रही है, धर ये हिल ऑसिलेट नहीं कर रही है, ऐसे देखना ये ऐसे ऐसे नहीं कर रही है। अगर आप अच्छे से देखो तो मैं अच्छे से बोलूं, देखना, the spring is the example of simple harmonic motion. कि स्प्रिंग क्या है, Simple Harmonic Motion के एग्जाम्पल है। जैसे ये है, इसके सामने आपने ये स्प्रिंग लगा दी, ठीक है, ये इसके आगे मास बाँध दिया, ये इसकी मीन पोजीशन हो गई। और अगर आप इसको थोड़ा सा खींचोगे, ऐसे ऐसे एक्सट्रीम पोजीशन पे ले जाओगे, तो फिर ये दर पीछे आएगा, ऐसे ऑसिलेट करने लग जाएगा, ये इसकी मीन पोजीशन होगी। तो देखो ना, ये आगे जा रहा है, फिर ऐसे जा रहा है, फिर ऐसे जा रहा है। यही चीज, यही चीज, यही चीज, यही चीज तो Simple Harmonic Motion होती है। तो मतलब स्प्रिंग हमारा क्या है, that is simple harmonic motion. देखो ध्यान से, ये, ये ऐसे लगाया, ये आपने खींचा इसको, तो ये क्या कर रहा है, देखो ऑसिलेट कर रहा है, नहीं कर रहा। तो सच में स्प्रिंग एक क्या है, that is a spring is a example of, जो ये स्प्रिंग का मोशन है ये एग्जांपल है किसका, Simple Harmonic Motion का। अच्छा, जब आप इसको इधर ले जाते हो, सॉरी, जब आप इसको इधर ले जाते हो, किधर ले जाते हो, आपने एक्सटर्नल फोर्स लगाई इधर, एफ एक्सटर्नल इधर लगाई, तो इसको पीछे कौन सी फोर्स लाती है, स्प्रिंग फोर्स, है ना। तो स्प्रिंग फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, spring force is equal to minus K X, ठीक है, ये स्प्रिंग फोर्स का फॉर्मूला है। और जो SHM की फोर्स होती है वो क्या होती है, that is minus M omega square, minus M omega square X, ठीक है। ये स्प्रिंग फोर्स, स्प्रिंग फोर्स क्या होती है कि इधर खींचा तो स्प्रिंग इसको पीछे लाने की कोशिश करेगी, और वो डिपेंड करता है Displacement पे, जितना ज्यादा खींचोगे, आपने पढ़ा नहीं था, ये स्प्रिंग है, ठीक है, ये इधर थी, आपने इसको खींचा और ये इधर होगी। अब इसको इधर स्प्रिंग फोर्स लाती है, स्प्रिंग फोर्स किस पे डिपेंड करेगी, एक्स पे डिपेंड करेगी। Spring force is equal to K into X minus K into X. इन दोनों फोर्स को हम क्या कर देते हैं, कंपेयर कर देते हैं। ये भी फोर्स है, ये भी फोर्स है, मतलब इसकी, अ, लेफ्ट हैंड साइड जो है, अ, इक्वल है, तो इसकी राइट हैंड साइड भी क्या होगी, इक्वल होगी। तो मैं अच्छे से लिखूं, अच्छे से लिखूं, अच्छे से लिखूं तो क्या हो जाएगा, स्प्रिंग वाली force is equal to force SHM वाली, ठीक है। स्प्रिंग वाली फोर्स क्या, माइनस के इंटू एक्स, के क्या है, spring constant, is equal to SHM वाली फोर्स क्या, minus M omega square X, ठीक है। ये negative negative sign cancel, X X cancel, ठीक है। K upon M, K upon M is equal to omega square. अच्छा, omega square is equal to K upon M, ठीक। ओमेगा, ओमेगा होता है एंगुलर वेलोसिटी, इसका फॉर्मूला भी होता है omega is equal to two pi upon T, two pi upon T, ये बाद में यूज करेंगे, बट अभी देखो omega is equal to under root K upon M, K is the spring constant, अगर किसी को नहीं पता, ठीक है, और एम क्या है, मास है। बात समझे कि नहीं है? तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, कैसे, Wajahid sir under root Katrina Kaif upon Mary. कैसे याद रखोगे, Wajahid sir under root Katrina Kaif upon Mary. ये, ये क्या, ये, ये तब, ये तब, ये तब लिखना है जब वो एंगुलर, एंगुलर वेलोसिटी पूछता है, ठीक है, एंगुलर वेलोसिटी पूछता है या Angular Frequency पूछता है। अगर आपसे स्प्रिंग का टाइम पीरियड पूछेगा तो आप इस ओमेगा को रिप्लेस करोगे, जैसे ये omega is equal to under root Katrina Kaif upon Mary. Omega की जगह क्या लिख सकते हो आप, that is two pi upon T लिख सकते हो, is equal to under root Katrina Kaif upon Mary. इसको ऊपर ले जाओ, इसको ऊपर ले जाओ, टी अपॉन टू पाई। इस साइड भी आपको रेसिप्रोकल को मेरी को ऊपर लेना पड़ेगा और कैटरीना को नीचे लेना पड़ेगा, ये अंडर रूट, ठीक है। फिर क्या लिखोगे, time period is equal to two pi under root Mary Katrina Kaif, ठीक है। अगर टाइम पीरियड होगा तो इधर मेरी कैटरीना कैफ होगा, और अगर एंगुलर वेलोसिटी होगा तो यहां पे कैटरीना कैफ अपॉन मेरी होगा। तो स्प्रिंग एक एग्जांपल है किसकी, Simple Harmonic Motion की। उसकी दो चीजें पूछ सकता है, एक ओमेगा पूछ सकता है और दूसरा टाइम पीरियड पूछ सकता है। होप आपको स्प्रिंग वाला कंसेप्ट अच्छे से समझ आया होगा। आ Simple Pendulum, Simple Pendulum ये वाला पेंडुलम, एक चीज ध्यान से समझो ना, ये जो Simple Pendulum है, ये जो Simple Pendulum है, इधर देखना ध्यान से, ये Simple Pendulum है, ये जो नीचे बॉल लटकता है इसको बॉब बोलते हैं, बॉल नहीं बोलते, और ये धागा है इसको बोलते हैं थ्रेड या स्ट्रिंग भी बोलते हैं। तो ये भी एक एग्जांपल है Simple Harmonic Motion की। ये अभी कौन सी पोजीशन, मीन पोजीशन, इसको मैं इधर ले गया एक्सट्रीम पोजीशन पे, फिर ये मीन पोजीशन, फिर इस साइड एक्सट्रीम, और ये क्या कर रहा है, ऑसिलेट कर रहा है, टू एंड फोर्थ कर रहा है, ठीक है। समझ आया कि नहीं आया? Such a motion is known as Simple Harmonic Motion. तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि जो Simple Pendulum है, जो Simple Pendulum है वो एग्जाम्पल है किसकी, Simple Harmonic Motion की।
The pendulum is also the, is also the example of simple harmonic motion. देखना कैसे, हम एक पेंडुलम कंसीडर करते हैं। Let us consider a pendulum. ए, ये मैंने छत के साथ टांग दिया पेंडुलम, ठीक है, ये पेंडुलम, ये इसकी रस्सी आ गई, दैट इज स्ट्रिंग, और नीचे बॉब ऑफ मास एम, और इसकी लेंथ कितनी आ गई, एल लेंथ होगी। ये आप अब ध्यान में रखोगे, ठीक। ये इसकी मीन पोजीशन होगी, और फिर मैंने आप इसको थोड़ा सा इस तरफ खींच दिया, that is, that is this, this is the, uh, uh, this is the extreme position. ये कौन सी पोजीशन आ गई, एक्सट्रीम पोजीशन आ गई। बात समझ आई कि नहीं? अच्छा, मेरी बात बिल्कुल ध्यान से अच्छे से समझना कि जब पेंडुलम को मैंने इधर खींचा तो ये पेंडुलम जाना कहां जाता है, मतलब ये चाहता है कि ये वापस अपनी पोजीशन पे आ जाए। जब ये, अ, यहां पे जाता है, मतलब ये पेंडुलम है, यहां से यहां पे गया और ये चाहता है कि ये दोबारा इस पोजीशन पे आ जाए, तब तक जब ये नीचे आता है इसके पास कुछ एनर्जी आ जाती है जिसकी वजह से ये पीछे भी चला जाता है, फिर दोबारा ये इधर आता है ऐसे, तो ये ऑसिलेट करने लग जाता है, डर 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 डर। तो ये SHM कर रहा है, टू एंड फोर्थ कर रहा है। ये वाला एंगल मान के चलो थीटा, और ये जितना आपने डिस्प्लेस किया है ये मान के चलो कितना है, एक्स है, ठीक है। अब ध्यान से समझना, ये मेरे पास एमजी इसका नीचे लग रहा है, और अगर मैं इस लाइन को एक्सटेंड करूं ऐसे तो ये वाला थीटा है, तो ये वाला भी क्या होगा, थीटा। तो इस mg के दो कंपोनेंट होंगे, एक उधर होगा mg cos theta और एक इधर होगा mg sin theta, और ये mg sin theta ही इसको इधर ला रही होगी, और ये mg cos theta इस टेंशन की वजह से क्या हो जाएगा, कैंसिल। तो मैं अच्छे से बोलूं, tension is equal to mg cos theta, तो इस इस, इसका mg cos theta का कोई रोल नहीं है SHM में, ठीक है। <clears throat> यहां पे जो बेसिक फोर्स है, अ, जो इसको पीछे की तरफ ला रही है वो क्या है, mg sin theta. तो वो फोर्स क्या है, F is equal to mg sin theta. मैं बोल रहा हूं अगर थीटा बड़ा छोटा हो, अगर थीटा स्मॉल हो तो, अ, जो अगर मतलब थोड़ा सा आपने थीटा थोड़ा सा डिस्प्लेस किया है तो ये जो थ-, साइन थीटा होता है ये थीटा के बराबर ही हो जाता है, और थीटा आपको पता है theta is equal to x upon L होता है। Theta is equal to arc. देखो ना, ये अगर आप ध्यान से देखो तो ये पूरा सर्कल ही घूमेगा ऐसे, है ना। तो थीटा कैसे लिखाते हैं, आर्क अपॉन रेडियस। रेडियस कितना होगा, एल होगा। तो आप थीटा को कैसे लिख सकते हो, that is arc upon radius, और theta is equal to x upon L, ये आप लिख सकते हो। मतलब force is equal to M G थीटा, है ना। और ध्यान से देखा जाए तो ये Displacement आपने इधर किया तो फोर्स कौन सी डायरेक्शन में है, नेगेटिव डायरेक्शन में है, तो ये माइनस, ये माइनस, और फोर्स जो होगी वो क्या होगी, माइनस एम जी, थीटा की जगह आप क्या लिखोगे, एक्स अपॉन एल, ठीक है। अच्छा, ये वाली फोर्स होगी, एक ये वाली फोर्स होगी पेंडुलम वाली, और एक होगी सिंपल हार्मोनिक वाली फोर्स। कौन सी? Simple Harmonic Motion वाली फोर्स होगी। आराम से सुनो, तो मैं ये बोल रहा हूं ये पेंडुलम वाली फोर्स है, पेंडुलम वाली फोर्स है, पेंडुलम वाली फोर्स है, और पेंडुलम वाली फोर्स SHM वाली फोर्स के बराबर ही होगी, बराबर होगी ना, ऑब्वियस सी बात है। वही फोर्स, मतलब यहाँ पे जो एम जी साइन थीटा है वही आ, इसको पीछे खींचने की कोशिश कर रही है, वही इसका SHM पूरा करवा रही है। तो यहाँ पे कैसे लिखेंगे, that is M G X upon L, और यहाँ पे क्या लिखेंगे, minus M omega square X. X और एक्स क्या हो जाएगा कैंसिल, एम और एम क्या हो जाएगा कैंसिल, नेगेटिव और नेगेटिव क्या हो जाएगा cancel, G upon L is equal to m square omega square, omega is equal to under root g upon L। तो अगर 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 आपसे ओमेगा पूछा जाता है इज इक्वल टू, तो आप क्या लिखोगे, अंडर रूट ग्लास अपॉन लोटा, g upon L, g is the acceleration due to gravity and L is the length of the string on लोटा। यही आया ना, ग्लास अपॉन लोटा, ठीक। अच्छा, अब ध्यान से देखो तो g is the acceleration due to gravity, L for length of the string, ये लंबी कितनी है, बात समझ गए नहीं। कभी कभी ये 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 एंगुलर एंगुलर एंगुलर, इसको बोलते हैं Angular Frequency, ठीक है, या Angular Velocity भी बोल देते हैं, ठीक है। अगर Angular Frequency पूछी तो ऐसे लिख देना, ठीक है। बट ये पूछता इसका टाइम पीरियड है, तो Angular Frequency किसके बराबर होती है, two pi upon T is equal to under root glass upon लोटा। इसको ऊपर कर दो, इसको ऊपर लिखा T upon two pi is equal to under root glass upon लोटा अपॉन ग्लास, ठीक है। तो टाइम पीरियड जब निकलेगा तो कैसे आएगा, time period is equal to two pi इधर आ जाएगा अंडर रूट लोटा अपॉन ग्लास। तो मुझे एक चीज समझ आ गई यहां से कि जो हमारा पेंडुलम का टाइम पीरियड है वो टू पाई अंडर रूट लोटा अपॉन ग्लास है। मतलब कि ये टाइम पीरियड लेंथ पे डिपेंड करेगा, मतलब ये पेंडुलम की लेंथ पे डिपेंड करेगा, लेंथ जितनी बड़ी टाइम पीरियड उतना ज्यादा ज्यादा टाइम लेगा ऑसिलेट करने पे। मास पे डिपेंड नहीं करेगा, but acceleration due to gravity पे डिपेंड करेगा। इसको याद करने के लिए इस तरफ भी टू टी से, टू से मल्टीप्लाई, उस तरफ भी टू, टू से मल्टीप्लाई, अंडर रूट लोटा अपॉन ग्लास, ठीक। इधर भी टू से मल्टीप्लाई, इधर भी टू से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो आया कितना, टू टी चार पाई, देखो चार पाई आया ना, टू टी चार पाई अंडर रूट लोटा अपॉन ग्लास। ये याद करने के लिए जब आप इसको कट करोगे तो ये टू वन जर टू टू जर और फॉर्मूला दोबारा वही बन जाता है। होप आपको ये चीज समझ आई होगी। ओके सर। अच्छा, Energy in SHM, देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, जो SHM होता है ना, SHM जब हो रहा होता है तो इसके पास एनर्जी हो, होती है, ठीक है। एक एनर्जी होती है, मान लो कि मैंने इसको किसी हाइट पे चढ़ा दिया तो इसके अंदर कौन सी एनर्जी स्टोर होगी, हाइट के लिए पोटेंशियल एनर्जी। और जब ये मूव कर रहा है तो ध्यान से देखा जाए, जब ये मूव कर रहा है, ऐसे मूव कर रहा है, ऐसे, तो मीन पोजीशन पे इसके पास वेलोसिटी होगी, तो वेलोसिटी वाली जो एनर्जी होगी तो वो कौन सी होगी, काइनेटिक एनर्जी। मतलब मुझे ये समझ आया कि Simple Pendulum के पास दो तरह की एनर्जीज होती हैं। When, when particle, when particle does SHM, it has two types of, two types of energies. इसके पास दो तरह की एनर्जी होगी, एक, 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 एक होगी potential energy. Potential energy, potential energy कब होगी, जब, ओहो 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 ओहो, जल्दी जल्दी Wajahid मास्टर, जल्दी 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 जल्दी, बच्चे लेट हो रहे हैं, पेपर है उनका कल। ओके Wajahid मास्टर हो गया तैयार, पेंडुलम तैयार हो रहा है, पेंडुलम तैयार हो रहा है, ए हो गया तैयार। इधर देखो, जब हाइट पे है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी ज्यादा है, जब मीन पे है तो इसके पास वेलोसिटी ज्यादा है, तो तब काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, ज्यादा होती है। इतना ज्यादा सोचने का नहीं है, ठीक है। एक इसके पास पोटेंशियल एनर्जी है, दूसरी इसके पास काइनेटिक एनर्जी है। जब दोनों को सम करोगे तो वो होगी total energy is equal to potential energy plus kinetic energy. Hope आपको ये वाली चीज क्लियर हो जाएगी। अभी हमने क्या करना है, अभी हमने पहले काइनेटिक एनर्जी निकालनी है, ठीक है, फिर पोटेंशियल एनर्जी निकालनी है, फिर दोनों का सम करना है। Kinetic energy that is K E, energy possess, energy possesses by virtue of motion, किसकी मदद से, मोशन की वजह से। देखो ध्यान से, ये मेरे पास आ गया छत, इस छत से मैंने पेंडुलम टांग दिया और जब वो मीन पोजीशन पे है तो उसके पास वेलोसिटी सबसे ज्यादा है। अगर मैं काइनेटिक एनर्जी के बेसिक फॉर्मूले पे जाऊं तो kinetic energy is equal to half M V square होता है। वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है ए ओमेगा साइन नहीं कॉस ओमेगा टी, यही होता था ना ये वेलोसिटी का। वेलोसिटी को रिप्लेस कर लो इसके साथ, ठीक है, करते हैं रिप्लेस।
Kinetic energy is equal to half m A omega cos omega t का whole square. Kinetic energy is equal to half m A square omega square cos square omega t. ये हमारे पास काइनेटिक एनर्जी का क्या आ गया, फॉर्मूला आ गया। ठीक, अब मेरी बात ध्यान से समझो, मैं इस कॉस ओमेगा टी को नहीं देखना चाहता इधर। हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था टेंथ क्लास में, that is sine square theta plus cos square theta is equal to one. या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, sine square omega t plus cos square omega t is equal to one. ये फॉर्मूला याद रखो कि इसी दिन के लिए पढ़ा था, ठीक है। तो cos square omega t is equal to one minus sine square omega t, मतलब जहां कॉस स्क्वायर ओमेगा टी है वहां आप ये लिख सकते हो। तो अगर आप ध्यान से प्यारा प्यारा छोटा छोटा लिखो, kinetic energy is equal to half m A square omega square, और इसकी जगह क्या लिख सकते हो, one minus sine square omega t. ये लिख सकते हो? नहीं लिख सकते हैं सर, बिल्कुल लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते। ठीक, अब <clears throat> इस चीज को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, तो अगर आप ध्यान से देखो तो आपके पास क्या आ जाएगा, kinetic energy is equal to half m m A square omega square, है ना। इस पूरे को जब वन से मल्टीप्लाई करोगे तो यही आएगा, फिर इस पूरे को इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये माइनस आएगा, plus minus minus half m A square omega square, और आगे क्या है, that is sine square omega t. ठीक है, इतनी बात क्लियर होगी। Kinetic energy is equal to half m A square omega square. अब मैं थोड़ा सा ये चेंज कर रहा हूं, ये ए स्क्वायर उधर ले जा रहा हूं, देखना, minus half m omega square A square sine square omega t. अच्छा, अब देखना ध्यान से, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं। देखो मैं क्या बोल रहा हूं कि मैंने इस वाली चीज को वन से मल्टीप्लाई किया और इस वाली चीज को इससे मल्टीप्लाई किया, और ए स्क्वायर को इधर देखना, ए स्क्वायर को उठा के इधर ले आया, ओमेगा को उधर ले आया। जब आपने ये चीज की ना, जब आपने ये चीज की तो ये A square sine square omega t, देखो एक्स की वैल्यू क्या होती है, x is equal to A sine omega t होता है, होता नहीं होता? अगर आप x का स्क्वायर कर लो तो वो क्या हो जाएगा, a का square sine square omega t. बात समझे कि नहीं है? ये याद रख लेना कि x का square a square sine square, sine square omega t के बराबर होता है। तो ये पूरा किसके बराबर हो गया, x का स्क्वायर के बराबर हो गया। तो काइनेटिक एनर्जी क्या निकली आपकी, kinetic energy is equal to half m a square omega square minus half m omega square x square, omega square x square. ये आपका क्या निकला है, ये आपकी काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला निकला है। बात समझ कि नहीं है? और ये आपने क्या करना है, अपने दिमाग में रखना है, है। बहुत आसान है, बहुत आसान है। आपने काइनेटिक एनर्जी का पहले आपने काइनेटिक एनर्जी का सिंपल फार्मूला लिखा, वेलोसिटी के साथ रिप्लेस किया, फिर उसके साथ कॉस ओमेगा टी को रिप्लेस किया, फिर कॉस ओमेगा टी के बाद आपने जो A square sine square omega t था आ, उसको रिप्लेस किया और उसकी जगह एक्स स्क्वायर लिखा। ये मेरे पास काइनेटिक एनर्जी निकल गई। अब मेरे पास क्या निकालनी है, अब मुझे निकालनी है Potential Energy. मेरी बात ध्यान से रखना, इधर रखना, Potential Energy, what do you mean by potential energy? देखो इसको पीई भी बोलते हैं, ठीक है। Potential energy is simply the work done, is simply the work done. मेरी बात ध्यान से अच्छे से समझना। ये मेरे पास पेंडुलम है, ये मास एम है। जब मैं इसको एक्स दूरी पे यहां पे ले जाता हूं ना, तो इसके अंदर ना पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाती है या स्टोर हो जाती है। वो किसकी वजह से हो जाती है? क्योंकि आप काम करते हो इसके ऊपर, आप इसको फोर्स लगा के Displacement करते हो, तो जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कुछ नहीं है, काम है, ठीक है। तो आपको उसके लिए क्या करना पड़ेगा, काम निकालना पड़ेगा। पहले छोटा काम निकालना पड़ेगा और उसी उसको इंटीग्रेट करके बड़ा काम निकालना पड़ेगा। तो छोटा काम निकालते हैं, मैं बोल रहा हूं छोटा काम is equal to force into छोटी Displacement. बात समझे कि नहीं है? मतलब छोटा काम, मतलब मैंने इसको इधर छोटा काम, छोटा काम इज इक्वल टू कोई फोर्स लगाई और छोटी Displacement कर दी, ठीक। अच्छा, फिर मैं लिख रहा हूं D W is equal to S H M वाली फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, अभी नेगेटिव साइन छोड़ दो तो बस इतना याद रखो, एम ओमेगा स्क्वायर एक्स, यही होता है ना फोर्स का फॉर्मूला। तो मैं फोर्स क्या लिखूंगा, M omega square x d x, ये फोर्स का फॉर्मूला हो गया। अब बड़ा काम करने के लिए इंटीग्रेशन डी डब्ल्यू है ना, D W is equal to M omega square x d x. यहां पे इंटीग्रेशन कहां से, जीरो से लेकर एक्स पॉइंट तक, ये जीरो पोजीशन से लेकर एक्स तक निकालनी है ना हमने, ठीक है। अच्छा, इतनी बात क्लियर होगी। ये बड़ा काम आ गया, जो कांस्टेंट है बाहर निकालो, क्या कांस्टेंट है, एम है ना, फिर है ओमेगा स्क्वायर है ना, और इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स कहां से, जीरो से लेकर जीरो से लेकर एक्स तक, और ये आपने टू एक्स्ट्रा डाल दिया है, इसको हटा दो, ठीक है बशीर साहब। अच्छा देखो, निकालना काम है हमने, ठीक है। तो ये work done is equal to M omega square X dx की इंटीग्रेशन क्या होती है? Integration of x dx, अभी आपके हाथ चढ़ा एक्स स्क्वायर अपॉन टू। इस पावर में एक ऐड करना होता है, उसी से डिवाइड करना है। इस पावर में एक ऐड किया तो दो और उसी से डिवाइड कर दिया, ठीक है, समझ आया कि नहीं? इसे ऐसे याद रख लो, एस डी एक्स का इंटीग्रेशन होती है एक्स स्क्वायर अपॉन टू, तो ये कितना आ जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू, कहां से कहां तक, जीरो से लेकर एक्स तक। तो work done is equal to M omega square, upper limit x square upon two, lower limit zero upon two, ये वाला क्या हो जाएगा कैंसिल, तो work done is equal to M omega square x square upon two, क्योंकि ओमेगा स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो जो ये वर्क डन होगा वही क्या हो गया Potential Energy, और potential energy is equal to half M omega square x square. Potential energy क्या निकली, half M omega square x square. देखो इससे ये शो भी हो रहा है क्या कि जैसे जैसे एक्स बढ़ रहा है वैसे वैसे Potential Energy भी क्या कर रही है, बढ़ रही है। दिमाग में रखना Potential Energy कितनी होगी, half M omega square x square, half और M omega square x square. अच्छा, इसके बाद निकालनी है हमने Total Energy. क्या निकालनी है, Total Energy. ध्यान से समझना कि जो Total Energy है वो क्या होती है, that is kinetic energy plus potential energy, ठीक है। जो Total Energy होती है, Kinetic Energy क्या होती है, half M omega square A square, है ना, हाँ ये ये Kinetic Energy का फॉर्मूला लिख रहा हूं, minus half M omega square x square. कुछ बच्चे बोल रहे होंगे पता नहीं मास्टर कहां से ले आया ये Kinetic Energy, ये पूरा Kinetic Energy का फॉर्मूला अगर आपको याद हो, कहां पे ये है ना, half M omega square A square minus half M omega square x square, ये Kinetic Energy का क्या है, फॉर्मूला है, ठीक है। और Potential Energy का क्या है, that is plus M omega square x square. अब देखना ये वाला और ये वाला पूरा क्या हो जाएगा कैंसिल, क्योंकि ये प्लस देखो एक सेब है ये और ये माइनस एक सेब है, एक सेब में से एक सेब का खा, खा दिया तो कितना बचा, जीरो बचा, है ना, ये तो कैंसिल ही हो गया। तो हमारे पास जो Total Energy है वो क्या है, that is half M omega square A square. ये Total Energy का फॉर्मूला, इससे पहले जो हमने निकाला that is Potential Energy का फॉर्मूला, इससे पहले जो हमने निकाला that is Kinetic Energy का फॉर्मूला। होप आपको इतनी चीज क्लियर होगी होगी। इसका थोड़ा मैं ग्राफ बता देता हूं आपको, बिल्कुल अच्छे से समझना, पहले इधर अच्छे से समझना। देखो इसका ग्राफ बता देता हूं, देखो ध्यान से आराम से समझना। ये एक्स है और यहां पे अलग-अलग एनर्जी दे रहे हैं। पहले मैं बात करता हूं पोटेंशियल, जैसे एक्स बढ़ता है तो क्या Potential Energy बढ़ती है? देखो ध्यान से, ये पेंडुलम है, ठीक है, इसका एक्स बढ़ा, इसका एक्स बढ़ा तो क्या पोटेंशियल एनर्जी भी बढ़ती है? जब एक्स बढ़ता है पोटेंशियल एनर्जी बढ़ती है, जब एक्स बढ़ता है तो काइनेटिक एनर्जी कम होती है, बट फर्क किसको नहीं पड़ता? Total Energy. Total Energy हमेशा क्या रहती है? कांस्टेंट रहती है। Total Energy क्या रहेगी? हमेशा constant. Kinetic energy, potential energy x के साथ काइनेटिक एनर्जी कम होती है, पोटेंशियल एनर्जी देखो ना ध्यान से, एक्स बढ़ेगा पोटेंशियल एनर्जी बढ़ेगी, एक्स बढ़ेगा काइनेटिक एनर्जी कम होगी, पर Total Energy क्या रहती है? कांस्टेंट रहती है। इसी को बोलते हैं law of conservation of energy, जो हमने मैंने वर्क एनर्जी पावर में बहुत अच्छे से आपको पढ़ा रखा है। अच्छा, इसके बाद क्या है? Undamped oscillation. अनडैम्प्ड ऑसिलेशन क्या होती है? The, the oscillation whose, whose amplitude does not, does not change, does not change with time, with the, मतलब वो ऑसिलेशन जिसका Amplitude वक्त के साथ नहीं बदलता। मतलब कि अगर कोई पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा है, मीन पोजीशन से एक्सट्रीम पे जा रहा है, फिर दोबारा मीन पे आ रहा है, तो जब वो एक्स अगली बार भी एक्सट्रीम की तरफ जाएगा ना, तो वो उतना ही जाएगा जितना पहली बार गया था। तो ये अनडैम्प्ड ऑसिलेशन उतना ही जाएगा, तो मतलब उसका Amplitude कभी बदलेगा नहीं। मतलब ऐसी ऑसिलेशन जिसका Amplitude कभी नहीं बदलता उसको बोलते हैं अनडैम्प्ड ऑसिलेशन। मतलब जितना, जितना यहां से पहली बार एक्सट्रीम में गया था, अगली बार भी उतना ही जाएगा, उससे अगली बार भी उतना ही जाएगा, अगली बार भी जितना यहां से पीछे गया था उतना ही पीछे जाएगा। मतलब जितना एक्सट्रीम पे गया था, मतलब मीन से एक्सट्रीम की दूरी कभी भी बदलती नहीं है जब पार्टिकल ऑसिलेट कर रहा होता है। इसको बोलते हैं अनडैम्प्ड ऑसिलेशन। डैम्ड का मतलब होता है ऑसिलेशन का मर जाना, ठीक है। The oscillation whose, whose amplitude change with time, जिसका Amplitude टाइम के साथ, जिसका Amplitude टाइम के साथ चेंज होता है। चेंज होने का मतलब क्या हो गया? बढ़े ना, डिक्रीज हो, क्या हो? डिक्रीज हो। आराम से समझना। देखो मान के चलो पार्टिकल ने ये मीन पोजीशन है ना, मीन से गया एक्सट्रीम पोजीशन पे, ठीक है, एक्सट्रीम से दोबारा आया मीन पे, और फिर एक्सट्रीम पे, और फिर दोबारा कहां पे आया? मीन पे आया। अब जब अगली बार, अगली बार जब मीन से ये गया ना एक्सट्रीम पे, तो वो उतना, उस, उतने एंड तक नहीं जा पाया, थोड़ा पीछे से वापस आया, फिर ये भी थोड़ा पीछे से ही वापस आया, ठीक है। तो मतलब वक्त के साथ हो रहा क्या है, वक्त के साथ आप ध्यान से देखो तो पहले जो Amplitude था ना, दूसरे ऑसिलेशन में वो Amplitude क्या हो जाता है, कम, फिर तीसरे ऑसिलेशन में वो Amplitude और कम हो जाता है और आखिर में पार्टिकल मीन पे आके रुक जाता है। डैम्प्ड ऑसिलेशन की एक एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं। नाजिया जी ने बशीरे को यह कहा कि बशीरा मुझे झूला झुला दे, तो ये नाजिया जी झूले पे लेट गई और बशीरे ने पीछे से झूला दिया, ऐसे ऐसे दिया, झूला दिया, झूला दे के साइड होके खड़ा हो गया। तो नाजिया जी क्या कर रहे हैं, ये कि मीन से एक्सट्रीम, एक्सट्रीम से मीन और मीन से एक्सट्रीम, फिर एक्सट्रीम, फिर मीन, फिर एक्सट्रीम, है ना। तो फिर आस्ता आस्ता जैसे जैसे ये नाजिया है, फिर एक्सट्रीम मीन एक्सट्रीम मीन, फिर अगली बार जो जाएगा फिर थोड़ा कम जाएगा, फिर अगली बार जाए आस्ता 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 झूला क्या कर जाता है, अ, अपनी ऑसिलेशन को रोक लेता है और मीन पोजीशन पे चले जाता है। इसको बोलते हैं दैट इज डैम्ड ऑसिलेशन। अच्छा, इसके बाद है फ्री ऑसिलेशन। फ्री ऑसिलेशन का मतलब क्या हो गया, the oscillations of system with its natural frequency। मतलब यही जो मैंने अभी आपको बताया, क्या कि बशीरे ने, बशीरे ने नाजिया को ऑसिलेट करवाया, ठीक है। जब ऑसिलेट करवाया तो नाजिया मीन से एक्सट्रीम, मीन एक्सट्रीम गई और ये नेचुरल Frequency के साथ ऑसिलेट करने लगी। जो उसकी Frequency है उसी Frequency को क्या बोला, उसी ऑसिलेशन को बोलते हैं फ्री ऑसिलेशन, ठीक। अच्छा, फोर्स ऑसिलेशन क्या होगी, इधर देखना, when the external, when the external force is required to, जब एक्सटर्नल फोर्स चाहिए होती है, when the external force is required to maintain, maintain the amplitude of the amplitude of the amplitude of the oscillation, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल, अ, ये मेरे पास झूला है, नाजिया जी यहाँ पे बैठे हैं और नाजिया ने बशीरे को बोला कि मुझे झूला झुला दे, तो इसने झुलाया, तो नाजिया ने देखा कि झूला आस्ता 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 दोबारा क्या आ रहा है, अपनी मेन पोजीशन पे आ रहा है। तो नाजिया रोने लगी, ओ बशीरे, ओ बशीरे दोबारा झूला दे। तो फिर क्या करा उसने, बशीरे को, बशीरे ने पीछे से एक्सटर्नल फोर्स, मतलब ये जो बशीरा है ये एक्सटर्नल फोर्स लगाने लगा, ठीक है, ताकि ये कंटिन्यूसली नाजिया जी क्या करें, झूला झूलते रहे। तो वो ऑसिलेशन जिसमें पीछे से एक्सटर्नल फोर्स चाहिए होती है ताकि वो OSCILLATIONS मेंटेन रहे, उसका Amplitude मेंटेन रहे, such oscillation is known as the forced oscillation. अच्छा, रेजोनेंस एक ऐसी कंडीशन होती है, the condition when frequency, frequency of source मतलब बशीरा and frequency of and frequency of system that is Nazia is same. बात समझ आई नहीं है? देखो मान के चलो कि ये बशीरा है, तो झूला रुके ना, इसलिए ये नाजिया को बार-बार झूला दे रहा है, तो ये भी तो झूला दे रहा है, इसकी भी तो कोई Frequency है, सोर्स की भी तो Frequency है, मतलब Frequency ऑफ सोर्स भी तो कोई है, और सिस्टम ऑसिलेट कर रहा है उसकी भी, उसकी भी तो कोई Frequency है। तो सोर्स और सिस्टम की जब Frequency सेम हो जाती है, such a condition is known as the resonance condition. ठीक है, मतलब जितनी बार जितने टाइम में ये ऑसिलेट करेगा उतने टाइम पे सोर्स भी ऑसिलेट करवाने की कोशिश करेगा, उसको बोलेंगे that is resonance condition. Source क्या है बस, ठीक है। तो रेजोनेंस एक ऐसी कंडीशन होती है जहां पे सोर्स और सिस्टम का Frequency क्या हो जाती है, सेम हो जाती है। मतलब जो बशीरे की Frequency होगी वो नाजिया के Frequency के साथ क्या कर जाएगी, मैच कर जाएगी। The frequency of Bashira is equal to frequency of Nazia. Hope आपको इतनी चीज क्लियर हुई होगी। इसके बाद है सेकंड पेंडुलम, बिल्कुल आराम से अच्छे से समझना। देखो the, the second pendulum is the pendulum whose time period, जिसका टाइम पीरियड कितना है, that is t equal to 2 second. 2 second का टाइम पीरियड है। कितने का? 2 सेकंड का टाइम पीरियड होगा, उसको आप क्या बोलोगे, सेकंड पेंडुलम बोलोगे। ठीक है, मतलब एक पेंडुलम ही है, ठीक है, जिसका टाइम पीरियड क्या है, दैट इज 2 सेकंड है। बट इसकी लेंथ पूछी जाती है, आराम से समझना पहले। Time period is equal to 2 pi under root L upon G. Time कितना है, 2 second, 2 is equal to 2 pi under root L upon G. ये 2 से 2 क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे 1 बचेगा, पाई की वैल्यू 3 होती है और ये under root L upon G होता है। ठीक, ये आ जाएगा 1 अपॉन 3।
ये क्या है, वन अपॉन थ्री, इस साइड क्या है, that is under root L upon G, L upon G बचा ना, ये डिवाइड में थ्री आ जाएगा, ये अंडर रूट है उधर जाएगा तो स्क्वायर हो जाएगा, वन अपॉन थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा। और इधर क्या बचा है, इधर बचा है that is L upon G, है ना। इस जी को उधर ले जाओ, इस जी को उधर ले जाओ, तो पहले तो इसको कर देते हैं वन अपॉन नाइन, वन का स्क्वायर वन, थ्री का square nine is equal to L upon G, G उधर ले जाओ, जी उधर ले गए, जी उधर ले गए, G G G upon nine is equal to L, ठीक है। जी की वैल्यू क्या होती है, that is around around nine point eight, और ये मैंने नाइन रखा है, अप्रॉक्सीमेशन ली हुई है मैंने, पाई में मैंने अप्रॉक्सीमेशन ली है, तीन लिया है, थ्री पॉइंट वन फोर होता है, ठीक है, इज इक्वल टू एल। जब एल निकालोगे तो ये तकरीबन तकरीबन zero point nine nine three metre के करीब आएगा। ये आपको याद ही हो जाना चाहिए कि सेकंड पेंडुलम की लेंथ क्या होती है। होप आपको ये लेक्चर बहुत पसंद आया होगा, मैंने बड़े मज़ेदार तरीके से नाजिया और बशीर को समझाया है। तो प्लीज़ प्लीज़ बच्चों, अगर आपको ये लेक्चर पसंद आ रहा है तो इस पर लाइक करो, कमेंट करो, अपने अपने डाउट्स वगैरह पूछो। मेरा नंबर आपके पास है, कोई भी कोई भी डाउट हो किसी भी रिलेटेड आप पूछ सकते हो, फालतू के डाउट नहीं पूछना जो सिलेबस से बाहर हो, ठीक है। अच्छा, उसके बाद इस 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 चैप्टर का या इस लेक्चर का पीडीएफ कहाँ मिलेगा, इस लेक्चर का पीडीएफ TELEGRAM CHANNEL पे मिल जाएगा, अभी लेक्चर अपलोड होते ही ये मिल जाएगा। और क्या है, और ये है कि एक चैप्टर हमारा रह गया वेव, वो भी मैं अभी ही अपलोड करूंगा। Thank you, thank you so much. मिलते हैं किसी और वन शॉट में, दैट इज वेव। फिर हमारी फिजिक्स भी खत्म हो जाएगी, तो बायो भी स्टार्ट करनी है अभी। तो मिलते हैं किसी और नए लेक्चर में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अल्लाह राखा, शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम। शोल्डर को थोड़ा पेन है, ठीक है, और थोड़े बाल भी बड़े हो गए हैं, वो भी कटवाने हैं, ठीक है। अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं कल, आज ही मिलेंगे, आज ही मिलेंगे, सॉरी।